नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24. मैं हूं आपके साथ श्वेता सिंह। चंबल क्षेत्र के ग्राम अटार, देवलालपुरा, लक्ष्मणपुरा, खैरो किरकारी का रेहू का गांव, रेमजा का पुरा, मोदी का पुरा, डिगबार, मदनपुरा की लगभग 650 हेक्टेयर जमीन विगत वर्ष वन विभाग को आवंटित की गई। ये जमीन रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के लिए वन विभाग की जमीन के बदले में एक्सचेंज की गई है। इस जमीन पर लगभग 1000 परिवार पीढ़ियों से काबिज हैं। कई किसान भूमि स्वामी, स्वतत्व धारक एवं पट्टेदार हैं तथा सैकड़ों ऐसे हैं जो सरकारी जमीन पर पीढ़ियों से खेती कर रहे हैं। इन किसान परिवारों को उजाड़कर वन विभाग को जमीन आवंटित करना पूरी तरह से विधि विरुद्ध है। मध्य प्रदेश किसान सभा द्वारा इस कार्यवाही का पुरजोर विरोध किया गया है। उपरोक्त सभी 10 गांवों के किसानों ने चंबल किनारे इकट्ठे होकर सभा कर शासन व प्रशासन से मांग की है कि चंबल के बीहड़ की जमीन, जिसमें 10 गांवों के किसान का काबिज है, वन विभाग को नहीं दी जाए। पीढ़ियों से काबिज किसानों को इसके पट्टे दिए जाएं। इसके लिए किसान लामबंद हो रहे हैं। चंबल क्षेत्र के किसानों ने पूर्व में भी घड़ियाल के खिलाफ कंपनियों को जमीन आवंटित के विरुद्ध सुझारू संघर्ष किए गए हैं और यदि वन विभाग के लिए जमीन आवंटित नहीं किया गया तो हम लोग संगठित होकर संघर्ष करेंगे। किसानों की आम सभा को संबोधित करते हुए मध्य प्रदेश किसान सभा के प्रदेश उपाध्यक्ष अशोक तिवारी ने कहा कि गरीब जो पीढ़ियों से काबिज है उन्हें उजाड़ा जाना नियम विरुद्ध तो है, मानव अधिकारों का भी खुला उल्लंघन है। सभा को मध्य प्रदेश किसान सभा के जिला महासचिव मुरारी लाल धाकड़ ने संबोधित करते हुए कहा कि किसानों को संगठित होकर सरकार के वन विभाग के लिए भूमि आवंटन के निर्णय का पुरजोर विरोध करना है। ये निर्णय तत्काल प्रभाव से निरस्त किया जाना चाहिए। उन्होंने किसानों से संगठित होकर आंदोलन को आगे बढ़ाने की अपील की है। इस सभा में रामस्वरूप पूर्व सरपंच घमंडी केवट, रघुवीर केवट, हेमराज केवट जनपद सदस्य, लाल पति केवट, मांगीलाल शर्मा। इस आंदोलन को स्टूडेंट फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रांतीय सह सचिव राजवीर सिंह धाकड़, युवा नेता नरेंद्र सिंह सिकरवार द्वारा समर्थन दिया गया है। 2 फरवरी को सभी किसान प्रदर्शन कर मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपेंगे। Prime News24 के लिए ब्यूरो जितेंद्र तिवारी, मुरैना की रिपोर्ट।
नमस्कार, इस समय हम मौजूद हैं रहू गांव के रेमजापुरा गांव में, जहां हमारे समक्ष मध्य प्रदेश किसान सभा के प्रदेश उपाध्यक्ष अशोक तिवारी जी मौजूद हैं। हम उनसे जानेंगे इन आठ गांवों की समस्या को लेकर। कॉमरेड तिवारी जी, आप बताएं क्या समस्या है इन आठ गांवों के ग्रामीणों की?
ये आठ गांव के जो ग्रामीण किसान हैं, इनको डीआरडीओ में जो जमीन ली गई है उसके बदले वन विभाग को इनकी जमीन अलॉट कर दी है। ये पीढ़ियों से इस जमीन पर काबिज हैं और दस मजरे टोले गांव यहाँ पर रह रहे हैं, जिसमें लगभग छः छः सौ से ज़्यादा परिवार यहाँ पर निवासरत हैं और इनकी जमीन नहीं जानी चाहिए, जमीन इनके पास रहनी चाहिए और वन, वन विभाग को अन्यंत्र जमीन आवंटित की जानी चाहिए।
ऐसी कुल कितनी जमीन यहाँ जा रही है?
अभी यहाँ पर लगभग तीन हजार बीघा जमीन जा रही है, 650 हेक्टेयर के लगभग।